मुंबई के पास Dombivli की एक फैक्ट्री में कल धमाका होने और आग लगने से जो लोग मरे उनकी संख्या अब नौ हो गई है। और आपको ये भी बता दें कि धमाके के वक्त का CCTV वीडियो सामने आया है।
पहली तस्वीर, घड़ी की दुकान के शीशे टूटते हैं और दुकान में बैठा शख्स बाहर भागता है। दूसरी तस्वीर, ऑफिस में दो लोग बैठे हैं, तभी खिड़की के शीशे धमाके से चकनाचूर हो जाते हैं और दोनों खिड़की से बाहर देखने लगते हैं। तीसरी तस्वीर एक और दफ्तर की है जहां बैठा स्टाफ अचानक शीशा टूटने के बाद घबरा जाता है। चौथी तस्वीर, धमाके से सड़क पर शीशे के टुकड़े बिखरते हैं और अफरा तफरी मच जाती है। ये सभी तस्वीरें मुंबई के पास Dombivli में केमिकल फैक्ट्री में हुए धमाके की जगह से डेढ़ से दो किलोमीटर दूर की है। तो सोचिए जहां ये धमाका हुआ वहां क्या हाल हुआ होगा। जिस प्रोबेज इंटरप्राइजेज नाम की केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटा, उसके बगल की ये फैक्ट्री है जिसकी छत धमाके से उड़ गई। आज सुबह यहां एक महिला का शव मिला। आसपास की कई और इमारतों को नुकसान पहुंचा और गाड़ियों के शीशे टूट गए थे। अब पुलिस गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज कर जांच कर रही है।